हाय फ्रेंड्स, फिर से एक बार आप लोग को KK KTechnicalDubai में स्वागत है। आप लोग को लास्ट टाइम हम लोग जो INTERVIEW का बारे में हम लोग बात किया था कि क्या INTERVIEW में कौन सा क्वेश्चन आएगा और कौन सा उसका आंसर क्या होगा, क्या क्या क्वेश्चन आंसर आ सकता है। तो बहुत सारे कमेंट्स में मेरे साथ बहुत सारे दोस्त जो है मेरे साथ बात किया था, सही है। तो और कमेंट्स भी आया था कि और एक INTERVIEW का ELECTRICIAN का ऊपर और थोड़ा अच्छा मतलब ELECTRICAL FOREMAN का ऊपर ऐसा है कि INTERVIEW का क्वेश्चन आंसर का और एक वीडियो आप बनाइए और हम लोग को थोड़ा बताइए, सही है। तो उसका ऊपर मैं आज एक वीडियो बना रहा हूँ जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर आएगा। आप लोग वीडियो का एंड तक पूरा वॉच करने का, देखने का, तभी आपको समझ आएगा, सही है। हमारा जो चैनल है टेक्निकल चैनल है, उसमें हम लोग को काम कुछ सीखने के लिए, कुछ नया जानकारी मालूम होने के लिए ये चैनल है। बाकी तो दूसरा आदमी लोग हमारा चैनल नहीं देखेंगे, लेकिन जो भाई लोग है हमारा टेक्निकल लाइन में कोई काम कर रहा है और उसको काम और मालूम नहीं है और ज़्यादा मालूम करना चाहता है, नया नया काम सुनना जानना चाहता है, या बाकी हमारा जो आ, कोई पढ़ाई कर रहा है अभी आ, अभी उसका मतलब कंप्लीट हो गया पढ़ाई और वो गल्फ में आके काम करना चाहता है या दुबई में आके काम करना चाहता है, या कोई आईटीआई का स्टूडेंट है जो उधर उसका कोर्स कंप्लीट हो गया, वो जॉब करने के लिए चाहता है, तो और प्रैक्टिकल में क्या-क्या प्रोजेक्ट में बिल्डिंग में हमारा काम होता है और उसमें हम लोग को क्या-क्या क्वेश्चन आंसर INTERVIEW में देना पड़ेगा, सही है। तो उसका बारे में हम लोग अभी बात करेंगे, सही है। तो हमें आज सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर बताऊंगा दस, सिर्फ दस क्वेश्चन का आंसर आप लोग बता दिया INTERVIEW में और वही क्वेश्चन ही वो पूछेगा, सही है। उससे अलग दो चार क्वेश्चन पूछ सकता है, लेकिन ये तो मस्ट पूछेगा, आ, मतलब जो क्वेश्चन आंसर मैं अभी आप लोग को बताऊंगा, सही है। ये हर INTERVIEW में ये क्वेश्चन आंसर होता है और यही काम के लिए ही INTERVIEW लिया जाता है, सही है। तो आप लोग देखते रहिए और ये दस क्वेश्चन आंसर का आपको INTERVIEW में आप करेक्ट आंसर दे दिया तो आपको पचास क्वेश्चन उसको करने का ज़रूरत नहीं है। और आप उस उसका बाद में और जितना क्वेश्चन करेगा आप उसको आंसर सही नहीं देगा फिर भी वो आपको सिलेक्ट करेगा, सही है। आज मैं जो क्वेश्चन आंसर बता रहा हूँ वो नॉर्मली ELECTRICIAN के लिए नहीं है। ELECTRICIAN के ऊपर जो है थोड़ा मतलब उसमें भी ग्रेड होता है, आ, ये ग्रेड जो है हमारा स्टार्टिंग है, बी ग्रेड है थोड़ा उससे अच्छा है, और सी ग्रेड जो सी ग्रेड जो हो जाता है आ, वो हो जाता है हमारा फोरमैन लेवल का, सही है। JUNIOR FOREMAN मतलब फोरमैन नहीं, JUNIOR FOREMAN चार्जेंट से ऊपर जो ग्रुप लीडर टीम लीडर बोलते हैं उससे ऊपर है, सही है। तो मैं आज बी ग्रेड और सी ग्रेड का ऊपर में ये वीडियो बना रहा हूँ। जो भी आदमी ग्रुप टीम लीडर में या फोरमैन में काम करना के लिए चाहता है और उसके लिए INTERVIEW देना चाहता है वो लोग ये वीडियो देखिए, और ELECTRICIAN लोग भी देख सकते हैं कि वो उनको भी आगे बढ़ना है, सही है। तो पहला क्वेश्चन हमारा ये है कि कोई भी कंपनी का INTERVIEW में आपको बी ग्रेड का, आपको मैं ये आप याद रखिए, मैं बार बार बोलता हूँ कि ये बी ग्रेड का INTERVIEW क्वेश्चन आंसर है, तो उसमें नॉर्मली बात नहीं बोलेगा, थोड़ा क्रिटिकल थोड़ा हेवी क्वेश्चन आंसर आएगा। तो उसमें सबसे पहले आपको पूछेगा जो प्रोजेक्ट में आपको प्रोजेक्ट लाइन में ले रहा है तो आपको ड्राइंग के बारे में पूछेगा, सही है। ये दोनों फोरमैन और टीम लीडर दोनों के लिए ये क्वेश्चन है। आ, कोई भी INTERVIEW दिएगा तो उसको यही पूछेगा कि भाई आपको इलेक्ट्रिकल में क्या-क्या ड्राइंग मालूम है।
तो आप पहले काम किया होगा या आपको कोई जैसे टीच दिया होगा, कोई बताया होगा, जैसे मैं बता रहा हूँ तो आप आराम से बता सकते हैं कि हमारा इलेक्ट्रिकल में सर बहुत सारे ड्राइंग है, एल बी का भी है और इलेक्ट्रिकल का भी है, हाई वोल्टेज का, लो वोल्टेज का है, लेकिन उसमें से हम लोग ज़्यादातर जो ड्राइंग यूज करता है वो सब ड्राइंग है। इलेक्ट्रिकल का सब ड्राइंग हमारा आ, काम करने के लिए हम लोग उसको यूज करता है। वो अप्रूव्ड सब ड्राइंग जो होता है वो हमारा फायर अलार्म का भी होता है, जो फायर अलार्म सिस्टम है, और बाकी हमारा बी एम एस सिस्टम है, हमारा लाइटिंग और पावर सब अलग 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 ड्राइंग है, सही है, ये सब अलग अलग ड्राइंग है। और लाइटिंग पावर, उसका बाद हमारा डाटा इंटरनेट के लिए जो हमारा टेलीफोन के लिए वो है, और जीएसएम जो हमारा बिल्डिंग में सिग्नल आने के लिए जो आ, मोबाइल सिम यूज होता है, जो कंपनी का यूज होता है, जैसे गल्फ में दुबई में ई टी स्लॉट का यूज होता है, यूएई का अंदर पूरा ई टी स्लॉट और ड्यू का, तो ये दोनों का नेटवर्किंग होता है। उसके लिए भी हम लोग का ड्राइंग बनता है, कंटेनमेंट होने के लिए, उसका केबल डालने के लिए, उसका आ, जो टेक्निकल रूम बनेगा, जो हब रूम बनेगा इंटरनेट का, तो उसके लिए हम लोग को कंटेनमेंट पूरा करना पड़ता है। वो एक ड्राइंग होता है जिसको बोलते हैं हम लोग डाटा जीएसएम का कंटेनमेंट ड्राइंग, सही है। उसका बाद हमारा सीसीटीवी का भी ड्राइंग होता है और उसका डायग्राम होता है, उसका कहाँ से कहाँ उसका जाएगा, कैसे कौन सा रूट पे जाएगा, उसका भी होता है। उसका बाद हमारा एलबी केबल ट्रे कंटेनमेंट का भी ड्राइंग होता है। एलबी मतलब जो कंटेनमेंट सिर्फ ट्रे और ट्रंकिंग का, वो मेन मेन उसमें से पूरा इलेक्ट्रिकल का जैसे ड्राइंग होता है, लाइटिंग पावर, उसमें पूरा कंटेनमेंट का साथ में उसका पाइपिंग और उसका पॉइंट तक का वो दिखाएगा। लेकिन जो कंटेनमेंट ड्राइंग है वो सिर्फ हाई लेवल का कंटेनमेंट आपको दिखाएगा, जो अपना का जो बड़ा काम होता है केबल ट्रे और ट्रेनिंग का, सही है, उसको कंटेनमेंट ड्राइंग बोलता है। उसका बाद में हमारा शेड्यूल भी होता है ड्राइंग में, हम लोग को केबल पुलिंग करने के लिए, वायर पुलिंग करने के लिए, डीबी ड्रेसिंग करने के लिए हम लोग को शेड्यूल होता है। और सिंगल सिंगल जिसको हम लोग एस एल डी बोलता है, single diagram, single line diagram, सही है, जो एस एल डी बोलता है, सिंगल लाइन डायग्राम है, वो हम लोग कैसे उसको डीबी का अंदर कौन सा डीबी से कौन सा एस एम डी बी से कौन सा केबल कहाँ जाएगा, कौन सा एम डी बी से कौन सा एस एम डी बी को जाएगा, उसका ऊपर हम लोग को आ, उसको देख के हम लोग काम करता है, तो वो भी एक ड्राइंग है, सही है। तो ऐसे बहुत सारे इलेक्ट्रिकल में ड्राइंग है, आप लोग सीधा बता देने का आपको पूछा जाएगा तो lighting, power, data, BMS, fire alarm, CCTV, GSM, ये हिसाब से आपको 10-12 ड्राइंग का नाम बता देगा तो वो करेक्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ये पहली बात हो गया, सही है। उसका बाद बोलेगा ठीक है, फास्ट फिक्स किसको बोला जाता है, फास्ट फिक्स तो आदमी काम किया होगा वो बोलेगा फास्ट फिक्स, नहीं काम किया होगा या इसको कोई किसी का वीडियो नहीं देखा होगा। तो मेरे को तो नहीं लगता है कि हमारा चैनल छोड़ के ऐसा कोई भी यूट्यूब चैनल है जो मेरा जैसा वीडियो बनाता है, प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट का और बिल्डिंग का जो हम लोग काम करता है उसी का ऊपर डिटेल और क्वेश्चन आंसर, अच्छा क्वेश्चन आंसर कोई नहीं देगा जैसे इंटरव्यू में होता है। वो क्वेश्चन बहुत सारे काम दिखा रहा है यूट्यूब में, मैं भी देखा हूँ, बहुत सारे काम दिखा रहा है, काम के बारे में समझा रहा है, लेकिन उसी काम के बारे में समझा रहा है और उसी काम को इंटरव्यू में आएगा बोल के वो बताता है, लेकिन एक ही वीडियो में वो पूरा इंटरव्यू का क्वेश्चन आंसर नहीं बताता है, सही है। तो मैं आपको पूरा एक वीडियो बनाता हूँ तो उसका ऊपर पूरा स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। अभी आज हम लोग 10 क्वेश्चन का आंसर बारे में जानेंगे जो इंटरव्यू में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है और हर इंटरव्यू में ELECTRICIAN को, ELECTRICAL FOREMAN को पूछा जाता है, सही है।
तो ये सेकंड क्वेश्चन बोलेगा कि हमारा फास्ट फिक्स क्या होता है। जो आदमी काम किया होगा वो बता सकता है कि फास्ट फिक्स यही होता है, जो बिल्डिंग के अंदर हम लोग जाएंगे, हमारा जो पाइपिंग है वो पीवीसी हो या जीआई हो, और हमारा ट्रेड रैंकिंग जो है, और इसको हम लोग डीबी इंस्टॉलेशन जो दीवार में हम लोग डीबी लगाएंगे, उसका बैक बॉक्स लगाएंगे, स्विच के लिए बैक बॉक्स लगाएंगे, तो इसको हम लोग फास्ट फिक्स का काम पे जाता है। फास्ट फिक्स में यही काम होता है, कंटेनमेंट, सही है, कंटेनमेंट, पाइपिंग, बॉक्स फिक्सिंग, सही है, इतना ही है बस। उसका बाद बोलेगा ठीक है सेकंड फिक्स क्या है। सेकंड फिक्स बोलेगा तो हम लोग जो वायरिंग करता है, हम लोग जो केबल होगा तो केबल पुलिंग कर लेंगे एसएमडीबी से डीबी तक, जैसे हमारा एमडीबी रूम से इलेक्ट्रिकल रूम तक, या इलेक्ट्रिकल रूम से जो अपार्टमेंट में डीबी होएगा जिसको डीबी बोलता है, डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड। हमारा तीन टाइप प्रोजेक्ट में हमेशा हमारा तीन इंपॉर्टेंट डीबी है, एक है एमडीबी, एक है एसएमडीबी, एक है डीबी। हमारा मेन जो एस डीबी है, एमडीबी है, एमडीबी रूम से हमारा आता है एसएमडीबी को, और एसएमडीबी से सीधा हमारा डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है। जो जो अपार्टमेंट होगा तो बड़ा बिल्डिंग होगा टावर में, तो हर फ्लोर में अपार्टमेंट होएगा, तो हर अपार्टमेंट को एक एक डीबी डायरेक्ट इलेक्ट्रिकल रूम से एसएमडीबी से जाएगा। उसका बाद वो अपार्टमेंट का अंदर जो इंडिविजुअल सर्किट होगा लाइटिंग के लिए, पावर के लिए, जिसके जिसके लिए जितना पॉइंट उसका घर में आएगा उसके लिए वो डीबी का अंदर से जाएगा, आ, उसी का अपार्टमेंट का अंदर जो डीबी रहेगा डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड, सही है। तो बाकी हमारा कभी कभी भी पूछ लेगा हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड क्या है, डीबी का फुल फॉर्म क्या है, जो डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड जो मैं बोला, एसएमडीबी का क्या है कि सब डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है, सही है। मेन एमडीबी क्या है, जो हमारा मेन डीबी होता है वो भी है, सही है। मेन डीबी एमडीबी जो बोलता है हम लोग, हमारा मेन डीबी एमडीबी रूम, सही है। तो हमारा जो मेन इलेक्ट्रिकल जो सब स्टेशन का साथ में रहता है फास्ट में, वो वही होता है, सही है। उसका बाद दूसरा हमारा क्वेश्चन क्या पूछेगा वो कि हमारा ट्रांसफार्म क्या है। ये कि चार्जेंट लेवल को आदमी को मालूम होना चाहिए। चार्जेंट जो मैं बोल रहा हूँ, जो उसको टीम लीडर बोलता है, सही है, ग्रुप लीडर या टीम लीडर, मतलब ELECTRICIAN है का सीनियर ELECTRICIAN है, एक्टिंग फोरमैन जैसा, सही है। तो वो उसको ये पूछा जाएगा भाई ट्रांसफार्म क्या है। तो ट्रांसफार्म क्या है पूछा जाएगा तो इतना सारे बड़ा पावर प्लांट से लेकर आपको बताने का जरूरत नहीं है। हमारा कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट में सिर्फ हमारा जो ट्रांसफार्म यार्ड है सबस्टेशन, वहाँ से हमारा काम स्टार्ट है बिल्डिंग तक, उससे पीछे हमारा काम नहीं है, वो म्यूनसिपैलिटी का काम है, वो बड़ा काम होता है, वो गवर्नमेंट का आदमी करता है, सही है। तो हमारा उतना ही आपको उतना अंदर ही पूछेगा, आपको पीछे नहीं पूछेगा। तो उतना ही आपको बताने का कि ट्रांसफार्म ये होता है जो हमारा ट्रांसफार्म में देवा से मतलब म्यूनसिपैलिटी से कोई कौन सा कंट्री में है, इसके लिए देवा बोलेगा तो हमारा दुबई का जो है देवा, मतलब दुबई वाटर और इलेक्ट्रिकल ऑथराइजर जो है उसको देवा बोलता है। मतलब मोड टोटल हिसाब से बोलेगा तो म्यूनसिपैलिटी है, सही है, जो गवर्नमेंट का अंडर में रहता है। तो उसी में से हमारा थर्टी थ्री इलेवन के बी और थर्टी थ्री के बी का हमारा जो वोल्टेज आता है थ्री फेज का, वो सिर्फ हमारा मेन थ्री फेज लाइन आके हमारा ट्रांसफार्मर में आएगा। और हमारा ट्रांसफार्मर का यही काम है कि हमको ट्रांसफार्मर का काम है स्टेप अप और स्टेप डाउन। ये जगह पे हमारा स्टेप डाउन चाहिए कि वो हमारा प्रोजेक्ट के अंदर, हमारा बिल्डिंग के अंदर हमको 11 के बी या 33 के बी का कोई भी ज़रूरत पावर नहीं पड़ता है। हम लोग को उधर से फोर फोर्टी वोल्ट जो 415 तक आएगा हमारा, 415 तक जो वोल्टेज हमारा वो बिल्डिंग के अंदर ज़रूरत होता है, उससे ज़्यादा वोल्टेज ज़रूरत नहीं होता है। वो तो वो हमारा वही काम करता है कि हमारा स्टेप डाउन करके हमारा वोल्टेज को रिड्यूस कर देता है। 33 के बी, 11 के बी का जो वोल्टेज पावर आता है उसको वो रिड्यूस करके स्टेप डाउन करके उसको 440 वोल्टेज में वो रेडी करता रहे। वहाँ से एक न्यूट्रल पॉइंट भी आता है, न्यूट्रल ज़मीन से न्यूट्रल ट्रांसफार्मर के साथ न्यूट्रल होता है और ट्रांसफार्मर से सीधा हमारा three phase plus neutral transformer. तब ट्रांसफार्मर का जो इन इन है उसमें हमारा सिर्फ थ्री फेज आएगा। जैसे उस, उससे पीछे जो बड़ा सबस्टेशन होएगा, जहाँ गवर्नमेंट का बड़ा स्टेशन होएगा, सबस्टेशन होएगा, सबस्टेशन तो बहुत है, तीन चार टाइप का सबस्टेशन है, वो मैं दूसरा वीडियो में आपको बताऊंगा। पावर प्लांट से लेके जहाँ पावर तैयार होता है, पावर बनता है, वो गैस से हो या हमारा पानी से हो, उसका ऊपर मैं दूसरा वीडियो में बताएगा। वो आपका ज़रूरत नहीं, वो सुपरवाइजर इंजीनियर लेवल का इंटरव्यू है। तो ये आप लोग का है जो ILECTRICIAN है उसी का है, इंटरव्यू का क्वेश्चन है, जो सीनियर ILECTRICIAN या टीम लीडर या एक्टिंग फोरमैन या JUNIOR FOREMAN का, सही है। तो उसमें क्या होता है, हमारा 440 वोल्ट पावर हमारा सीधा एमडीबी रूम में आता है और एमडीबी रूम से हमारा एसएमडीबी रूम जो इलेक्ट्रिकल का रूम होता है, एमडीबी का बाद हमारा सबस्टेशन का बाद हमारा इलेक्ट्रिकल रूम होएगा और इलेक्ट्रिकल रूम का बाद जैसा बिल्डिंग है, जैसे कोई अपार्टमेंट का बिल्डिंग है, रेसिडेंसी है, तो अपार्टमेंट का हिसाब से उधर से इलेक्ट्रिकल रूम से डीबी उसको चला जाएगा एसएमडीबी से। और बाकी कोई जोन है, ब्लॉक वाइज है, कोई मार्केट है, कोई शॉपिंग मॉल है या कोई ऑफिस है, वो हिसाब से वो इलेक्ट्रिकल रूम से ही डिस्ट्रीब्यूटन डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा उसका जो डीबी है, सही है। तो यही था हमारा जो ट्रांसफार्मर क्या है उसका बारे में बताने के लिए आपको मैं लंबा बता दिया, थोड़ा आपको समझाने के लिए, लेकिन सिर्फ आप बताने का ट्रांसफार्मर यही होता है जो हमारा स्टेप 33 के बी या हमारा 11 के बी वोल्टेज जो आता है उसको हमारा रिड्यूस करके स्टेप डाउन करके 440 वोल्ट में हमको वो देता है, सही है। तो वही होता है। और उसका बाद में बोलेगा उस, वो कहाँ रखता है, उसको कहाँ हम लोग रखेंगे, इलेक्ट्रिकल रूम का अंदर रखेंगे या बेसमेंट में रखेंगे या रूफ में रखेंगे, ऐसा पूछा जाएगा। तो आपको बोलने का कि जहाँ जगह रहता है, जो बिल्डिंग का सामने जगह है, प्लेस है, वहाँ हम लोग बाहर बिल्डिंग से थोड़ा दूर में उसमें एक यार्ड बनता है बहुत हार्ड बैरिकेटर का साथ, स्टील का बहुत मजबूत स्टील का साथ एक सबस्टेशन बनता है, वहाँ ट्रांसफार्मर रहता है। नहीं तो कोई कोई जगह पे उधर नहीं है तो बेसमेंट में भी ट्रांसफार्मर लगा जाता है, सही है। तो ये यही बोलने का, सही है। और आपको चार नंबर क्वेश्चन ये हो गया हमारा कि M D B, M D B, S M D B और डी बी ये क्या है, इसमें अंतर क्या है, सही है। इसमें ये किसके लिए ये सब हम लोग यूज करते हैं बिल्डिंग में। आप बोलने का जो हमारा एमडीबी है वो हमारा सबस्टेशन का अंदर, सबस्टेशन का बगल में हमारा एक बड़ा इलेक्ट्रिकल रूम रहता है, उसको एलबी रूम भी बोला जाता है। तो एलबी रूम का अंदर हमारा एमडीबी पैनल रहता है, उसमें सीधा हमारा ट्रांसफार्मर से पूरा मेन केबल आके उसमें टर्मिनेट होता है, उसमें कनेक्शन होता है और उसका हमारा जो जनरेटर है उसको डीजी बोलता है, मतलब डीजल जनरेटर, तो वो हमारा वहाँ उसका भी पावर आके हमारा एमडीबी रूम का जो एमडीबी है उसमें बास बार का साथ वहाँ भी हम लोग उसको मिलाता है। और उसमें से हमारा जो 440 वोल्ट है हमारा ट्रांसफार्मर से जो आता है, वहाँ से हमारा हर एसएमडीबी को हमारा डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो एमडीबी बोलेगा तो एक बड़ा इलेक्ट्रिकल रूम जिसको हम लोग एलबी रूम भी बोल सकते हैं, सही है। तो वो हमारा एमडीबी पैनल है और उसमें हमारा जनरेटर का पावर और हमारा जो म्यूनसिपलिटी का पावर जो हमारा होता है नॉर्मल पावर जो है, वो दोनों आके उसमें हम लोग को जोड़ा जाता है। उसी का उससे हमको बिल्डिंग का अंदर सप्लाई जाता है। मेन इलेक्ट्रिकल रूम जो बोलता है एमडीबी रूम, सही है, उसको एलबी रूम भी बोला जाता है। और ये जनरेटर और ये हमारा जो नॉर्मल पावर है देवा पावर, उसमें से कैसे कन्वर्ट होता है, कैसे हम लोग चलता है, जैसे हमारा पावर कट हो गया किस वजह से जनरेटर कैसे स्टार्ट होगा, उसका पर मैं अलग वीडियो बनाएगा। तो मोटा मोटी अभी बोल देता है जो एटीएस पैनल है उसमें कंट्रोल पैनल का हिस्सा थ्रू हमारा कमेंट्स देता है कि हमारा पावर कट हो जाएगा तो हमारा जनरेटर स्टार्ट हो जाएगा। एटीएस बोलेगा तो आप बता सकते हैं कि हमारा नॉर्मल पावर और जनरेटर पावर को मैनेज करता है, मेंटेन करता है। जब हमारा एक पावर चला जाता है उसका दो तीन चार सेकंड का बाद ये हमारा दूसरा पावर चालू कर देता है, उसको हमारा एटीएस पैनल करता है और हमारा पीएलसी भी करता है, सही है। तो जो इसका ऊपर मैं अलग वीडियो बनाएगा। ये मोटा मोटी है एमडीबी रूम क्या, एमडीबी क्या है बोलेगा तो ये हमारा सबसे बड़ा डीबी है जो हमारा ट्रांसफार्मर से पावर उसमें आता है और उसका बाद हमारा सब इलेक्ट्रिकल रूम एसएमडीबी में चला जाता है। तो एसएमडीबी बोलेगा तो क्या है बोलने का, एमडीबी रूम से हमारा एसएमडीबी रूम जो हमारा हर बिल्डिंग में इलेक्ट्रिकल रूम आएगा, हर फ्लोर में इलेक्ट्रिकल रूम आएगा, तो इलेक्ट्रिकल रूम का अंदर जो मेन बड़ा डीबी लगता है वो सब डीबी है, सब डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड, उसको एमडीबी बोलता है। वो हमारा इलेक्ट्रिकल मेन एमडीबी रूम से वहाँ मेन केबल उधर आता है, वहाँ से उसका बाद हमारा जो दूसरा दूसरा जो डीबी होता है सबस्टेशन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड जो अपार्टमेंट का अंदर हो यहाँ वहाँ चला जाता है। तो आपको समझ आ गया एमडीबी और डीबी, एसएमडीबी और डीबी इसका क्या काम है और कैसा आता है। कभी-कभी उसका डायग्राम भी बोलेगा बनाओ तो आप लोग भी बना सकते हैं, एक पेपर दिएगा उसमें आप लोग बना सकते हैं कि हमारा main LB room, MDB room, उसका बाद हमारा इलेक्ट्रिकल रूम का अंदर एसएमडीबी, उसका बाद हमारा अपार्टमेंट का अंदर डीबी, या कोई ब्लॉक या कोई जोन जो भी होएगा जैसा प्रोजेक्ट है वो हिसाब से आपको बना देने का, सही है। ये हो गया आपका एमडीबी रूम, एसएमडीबी रूम और डीबी जो अपार्टमेंट का अंदर डीबी है उसका है। चार पाँच नंबर क्वेश्चन आपको ये बोलेगा कि बिल्डिंग में कितना आ, हमको आ, बिल्डिंग में कितना कौन सा कौन सा पावर हमारे बिल्डिंग में यूज होता है, कितना वोल्टेज का, कौन सा कौन सा बोलेगा तो कितना वोल्टेज का, कौन सा कौन सा वोल्टेज का। तो हमारा बिल्डिंग में ये होता है, ILECTRICIAN लोग को मालूम है, FOREMAN लोग को भी मालूम है, हमारा कोई भी बिल्डिंग है उसमें हमारा 440 वोल्ट तो ज़रूरी है।
क्यों हमारा बिल्डिंग है तो उसमें हम लोग एसी चलाते हैं और एसी का मोटर को चालू करने के लिए या हमारा पंप, फायर पंप को चालू करने के लिए जो हमारा फाइव किलोवाट से ज़्यादा हमारा मोटर है, मतलब जो बोलेगा तो हेवी मोटर, बड़ा मोटर है, उसको हम लोग थ्री फेज पावर देते हैं, जिसमें हमारा फोर फोर्टी वोल्ट वोल्टेज उसमें ज़रूरत होता है, सही है। तो इसके लिए हम लोग बोल सकते हैं सीधा कि हम लोग को 440 वोल्ट, 230 वोल्ट और 110 वोल्ट और उसका बाद में 24 वोल्ट भी हम लोग बिल्डिंग में यूज होता है, सही है। तो फिर आपको उस टाइम वो पूछ लेगा कि 440 वोल्ट किस में यूज करेगा, लाइटिंग के लिए यूज करेगा, ऐसा नहीं है। बोलने का हमारा जो मेन डीबी आएगा उसमें हम लोग को 440 वोल्ट आएगा, उसका बाद थ्री फेज जिसमें आएगा या कोई मोटर में हमको थ्री फेज कनेक्शन देना है, थ्री फेज का पावर उसमें ज़रूरत है, उसका लोड वही हिसाब से हम लोग को उसको देना पड़ेगा, तो वहाँ हमको 440 वोल्ट लगाएंगे। वो बोलेगा ऐसा कौन सा चीज़ में आपको 440 वोल्ट देना है, तो बोला हमारा जो मोटर फाइव किलो वाट से ज़्यादा होगा उसको हम लोग 440 वोल्ट में हम लोग उसको चलाएंगे, सही है। तो वहाँ चाहिए, मतलब जैसे फायर पंप हो गया, बड़ा फायर पंप हो गया, एच एच जो बड़ा बड़ा एच आता है एसी के लिए, एच बी एस सी के लिए, उसको चालू करने के लिए हो गया, या कोई भी हमारा ऐसा बड़ा डिवाइस है जिसको हम लोग 440 वोल्ट चाहिए वहाँ हम लोग देंगे, सही है। उसका बाद हमारा 230 वोल्ट, 230 वोल्ट हमारा क्या होता है, जो हमारा जैसे अपार्टमेंट हो गया, रूम हो गया, या जितना सारा लाइट लगता है वो लाइट को फोर फोर फोर्टी वोल्ट किधर भी यूज नहीं होता है 440 का, हमको सीधा उधर 230 वोल्ट जो 220 से 230 का अंदर जो वोल्टेज आता है हमारा दो सौ बीस भी बोलता है, तो और उसको वही वोल्टेज हम लोग यूज़ करता है। जैसे हमारा नॉर्मल हम लोग कोई हम लोग सॉकेट रूम का अंदर कोई पावर सॉकेट हो गया या लाइटिंग हो गया स्विच के लिए, लाइट के लिए जो भी हमारा पावर सॉकेट हो गया जो हमारा यूज़ करता है उसके लिए। और 110 वोल्ट किधर यूज़ करेगा बोलेगा तो हमारा जहाँ 110 का ज़रूरत पड़ेगा, जैसे हम लोग काम करने के लिए बिल्डिंग का अंदर वन टेन वोल्टेज का हम लोग मशीन यूज़ करता है, ड्रिल मशीन या हम लोग कटर मशीन या जिप्सा मशीन, जो भी हम लोग काम करने के लिए वन टेन वोल्ट का जो मशीन हम लोग यूज़ करता है वहाँ हमको वन टेन वोल्टेज चाहिए। और फाइनल बिल्डिंग के अंदर जहाँ हम लोग बाथरूम के अंदर हम लोग सेवर के लिए बाथरूम में सेविंग मशीन चलाने के लिए सेविंग मशीन वन टेन वोल्ट का आता है, तो उसको हम लोग वन टेन वोल्ट में डायरेक्ट लगा के हम लोग सेविंग कर सकता है। या ड्रायर जो हेयर ड्रायर है वो ड्राई करने के लिए वो भी वन टेन वोल्ट का आता है, उसको हम लोग उसमें बाथरूम में भी लगा सकता है। या किचन में हमारा कोई एक ओवन हो गया या दूसरा कुछ हम लोग छोटा ओवन हो गया या कॉफ़ी मशीन हो गया जिसको हम लोग को वन टेन वोल्टेज चाहिए, तो वहाँ हम लोग को वन टेन वोल्ट देना है। और वन टेन वोल्ट हम लोग कैसे बनाएंगे, हमारा इलेक्ट्रिकल रूम से सीधा हमको दो वोल्टेज मिलेगा, एक हमको मिलेगा 440 जो हमारा मेन डीबी तक आएगा, और उसका बाद डीबी से हम लोग को मिलेगा 230 वोल्ट। हम लोग को वन टेन वोल्ट के लिए फिर हमको एक छोटा ट्रांसफार्मर लगाना पड़ेगा जो हमारा 230 वोल्ट को हमको 110 में वो स्टेप डाउन कर देगा, तो उसका बाद हमको वन टेन वोल्ट मिल जाएगा, सही है। ऐसा ही बोलने का ये नेचुरल जो मैं काम किया हूँ पंद्रह साल यहाँ रह के, यहाँ जो काम सीखा, काम जाना, बहुत सारे का मन में इंटरव्यू दिया, उसी का नॉलेज मैं आप लोग को दे रहा हूँ। ऐसा वीडियो आप लोग को दूसरा कहीं भी नहीं मिलेगा। कोई आदमी मेरे से ज़्यादा मतलब एक्सपीरियंस वाला होगा वो दूसरा टाइप का आपको बताता होगा, लेकिन नेचुरल जो इंटरव्यू में होता है कि मैं सौ आदमी का इंटरव्यू ले चुका हूँ ऑलरेडी, बहुत सारे आदमी का जब हमारा कंपनी में आदमी ज़रूरत होता है तब मैं इंटरव्यू करके आदमी को टेस्ट करके सिलेक्ट करता हूँ, तो इसके लिए मुझे मालूम है। तो ये सब वीडियो आप लोग को दूसरा चैनल में मिलेगा नहीं। आप लोग कितना भी दोस्त लोग है और जान पहचान है या अपना जो भी रिलेशन रिलेटिव है, भाई लोग है जो ये टेक्निकल लाइन में काम कर रहा है या काम करने के लिए अभी जा रहा है या आईटीआई कर रहा है, तो वो लोग को सब कुछ शेयर करो, सही है। बाकी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा और क्या है।